बड़े-बुजुर्गों के बताए स्वास्थ्य संबंधी काम की बातें महिलाएं समय निकालकर जरूर सुनें। नंबर एक, नीम प्राकृतिक रूप से इंसुलिन नियंत्रित करता है, इसलिए हर रोज खाली पेट नीम की पत्ती का रस पीने से मधुमेह को नियंत्रित किया जा सकता है। नंबर दो, नारियल तोड़ने से पहले उसे चार से पाँच मिनट फ्रीजर में रखें, इससे नारियल आसानी से टूट जाता है। नंबर तीन, कच्चे प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो सांस की समस्याओं को कम करता है। नंबर चार, बेलन पर आटा नहीं चिपके, इसके लिए बेलन को पहले चार से पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। नंबर पाँच, चने के साथ खजूर खाने से वजन तेजी से बढ़ जाता है। नंबर छः, भोजन में हरी मिर्च के सेवन करने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नंबर सात, गुड़ खाने से खून साफ होता है। रोज़ खाना खाने के बाद गुड़ खाने से पेट ठंडा रहता है और गैस भी नहीं बनती। नंबर आठ, काली चाय में नींबू डालकर पीने से लूज मोशन ठीक हो जाता है। नंबर नौ, जिनके सर के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते टूटते हैं, उनके शरीर में ताम्र तत्वों की कमी हो जाती है। ऐसे लोग तांबे के लोटे में रखा हुआ पानी पिए, फायदा होगा। नंबर दस, दही खाने का सही समय दिन का और गलत समय रात का होता है। नंबर ग्यारह, सरसों के तेल से बालों की मालिश करने से बालों की ग्रोथ बढ़ती है और बाल झड़ना भी रुकता है। नंबर बारह, लगातार पंद्रह दिनों तक रोजाना अनार खाने से पैरों का दर्द दूर होता है। नंबर तेरह, हाथ पैर अगर सुन्न हो जाते हैं तो आप चूना खाते रहिए। चूना जो पान में खाया जाता है उसे गेहूं के दाने के बराबर दही के साथ खाना चाहिए, कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नंबर चौदह, पालक गंजेपन की समस्या को कम करने में मदद करता है। नंबर पंद्रह, अगर आपको अपना वजन बढ़ाना है तो भीगे हुए चने खाने के बजाय उबले हुए चने खाएं। यह जल्दी पच जाता है, जिससे आपको भूख भी जल्दी लगती है और आपका कैलोरी इंटेक बढ़ जाता है, जिससे आपका वजन बढ़ना भी शुरू हो जाता है। नंबर सोलह, अंडे का सेवन वजन बढ़ाने में सहायक होता है। नंबर सत्रह, यदि गैस के कारण सिर दर्द या सीने में दर्द हो तो एक गिलास गर्म पानी में एक नींबू निचोड़कर खाना खाने के 45 मिनट बाद पीने से सिर दर्द या सीने का दर्द खत्म हो जाता है। नंबर अठारह, दूध में जलेबी डुबोकर खाने से लीवर की बीमारी तुरंत ठीक हो जाती है। नंबर उन्नीस, बादाम को पानी में 15 से 20 मिनट भिगोकर रखने पर उसका छिलका आसानी से उतर जाता है। नंबर 20, मटके के पानी में एल्कालाइन गुण होते हैं, जिससे इसका पीएच बैलेंस रहता है, जिससे शरीर की थकावट दूर होती है। इतना ही नहीं, यह एसिडिटी तथा सिर दर्द की समस्या भी दूर करने में कारगर है। नंबर 21, नमक में सरसों के तेल की कुछ बूंद मिलाकर दांत साफ करने से दांत का पीलापन दूर होता है और दांत चमकने लगता है। नंबर 22, रोटी के साथ गुड़ खाने से गैस की समस्या दूर होती है। नंबर 23, हरी मिर्च को प्राकृतिक दर्द निवारक माना जाता है। नंबर 24, रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से हाथ, पैर, पीठ तथा जोड़ों के दर्द से राहत मिलती है और यह हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा है। नंबर 25, तीन चम्मच मूली के रस में थोड़ा नींबू का रस और एक चुटकी काला नमक मिलाकर एक हफ्ते तक सेवन करने से लीवर पूरी तरह से साफ हो जाता है। नंबर 26, पेट की अल्सर के लिए कच्चे केले की सब्जी बनाकर इसमें एक चुटकी हींग मिलाकर खाएं। ये अल्सर में बहुत फ़ायदा करती है। नंबर 27, रोटियां के डिब्बे में लौंग रख देने से रोटियां मुलायम बनी रहती हैं। नंबर 28, यदि आपको सांस फूलने की समस्या है तो भुने हुए चुकंदर पर नमक लगाकर इसका सेवन करें। इसे खाने से सांस फूलने की समस्या कम हो जाती है। नंबर 29, दिल की बीमारी से बचने के लिए सलाद में प्याज का सेवन जरूर करें। नंबर 30, हरी मिर्च के सेवन से नज़र तेज होती है। नंबर 31, जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उन्हें अरंडी के तेल में थोड़ा मेथी दाने का पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में लगाना चाहिए। इससे बाल काले मजबूत होंगे, साथ ही नए बाल आने लगेंगे। नंबर 32, दूध में खजूर डालकर पीने से घर में बढ़ोतरी होती है। नंबर 33, पानी पीने के बाद कुछ देर टहलने से घुटनों का दर्द नहीं होता। नंबर 34, अगर आपके हाथ पैरों में कंपन की समस्या रहती है तो आप रात के खाने के बाद लौंग चबाकर गर्म पानी पी लें, आपको इस समस्या से आराम मिल जाएगा। नंबर 35, बस में उल्टी आती है तो सीट पर अखबार रखकर बैठने से उल्टी नहीं आती है। नंबर 36, सफ़र के दौरान अगर उल्टियाँ आती हैं तो लौंग का पाउडर और शक्कर का मिश्रण खाएं या फिर नींबू पानी पिए या फिर तुलसी की पत्तियां खाएं, इससे आपको बेहद फ़ायदा होगा। नंबर 37, यदि आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, किसी भी तरह की समस्या है तो राजमा का सेवन सप्ताह में 2 से 3 बार करें। इससे कैल्शियम की मात्रा भी अच्छी खासी होती है जो हड्डियों को मजबूत बनाती है। नंबर 38, किडनी फेल होने का डर हो तो हरे धनिए का रस सुबह खाली पेट पीजिए। नंबर उनतालीस, घी जल जाए तो उसमें कच्चा आलू डाल काट कर डालें और हिलाएं, घी साफ हो जाएगा। नंबर चालीस, तुलसी के पत्तियों को एक घंटे गुलाब जल में भिगा कर रखो, फिर इसे पीसो और इसमें एक चुटकी भर हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लो। एक घंटे बाद चेहरे को धो लो। एक हफ्ते में तुम्हें सुंदर और निखरी त्वचा मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको मेरी यह टिप्स कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और ऐसे ही टिप्स और ट्रिक की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और हाँ, अगर आप, आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें ताकि जब भी कोई न्यू न्यू वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप अपना ख्याल रखिए और अपनी फैमिली का भी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।